Hello friends, welcome back. Meenu's kitchen में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, आज मैं शेयर करने जा रही हूँ स्टफ्ड पालक का परांठा। ये परांठा नॉर्मली सभी लोग आटा गूंथ के बनाया करते हैं, आटे में पालक को गूंथ के, लेकिन हम पालक को अच्छे से काट के धोकर सुखाकर उसकी स्टफिंग करके बनाएंगे तो इस परांठे का टेस्ट कई गुना बढ़ जाता है। बहुत ही यम्मी परांठा बनता है। स्टफ्ड परांठे सभी को बहुत अच्छे लगते हैं। इस तरीके से बहुत ही डिलीशियस पालक के परांठे को बनाकर देखिए, जो कि हेल्दी भी है, टेस्टी भी, यम्मी। इसको बनाइए, आइए देखते हैं किस तरीके से बनाएंगे हम स्टफ्ड पालक का परांठा। स्टफ्ड पालक का परांठा बनाने के लिए हमने पालक को बारीक बारीक काट लिया है, उसकी पत्तियों को, और अच्छे से धोकर इसको किसी जालीदार या छन्नी में रख दें, जिससे कि सारा पानी इसका ड्रेन हो जाए और पालक अच्छे से सूख जाए। अब हम इसके लिए एक नॉर्मल जो सॉफ्ट आटा गूंदा होता है, क्योंकि स्टफिंग परांठे के लिए आटा हमें थोड़ा सॉफ्ट ही चाहिए होता है। बेलने के लिए थोड़ा सूखा आटा चाहिए, अजवाइन, लाल मिर्च पाउडर, नमक और थोड़ा सा इसमें हम चाट मसाला मिलाएंगे, थोड़ी सी हींग। अब एक में एक चम्मच नमक डाल के सभी मसालों को थोड़ा थोड़ा हम मिला के रख लेंगे। थोड़ी सी लाल मिर्च पाउडर, थोड़ा सा अजवाइन और थोड़ी सी इसमें हींग चौथाई चम्मच और आधी चम्मच चाट मसाला। इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। बनाने के लिए ऑयल, तवे को गर्म होने रख देंगे। एक नॉर्मल लोई से हम डबल लोई ले लेंगे, रोटी बनाते हैं जैसे दो लोई ले लेंगे और इसको अच्छे से बड़ा हम बेल लेंगे। इस पर ऑयल लगा देंगे हल्का सा। जितनी स्टफिंग हम भर सकते हैं पालक की अच्छे से हम भर लेंगे। अभी जो मसाला बनाया है नमक के अकॉर्डिंग हम डालेंगे इसमें, जितना हमें ज़रूरत होगी नमक की। अब इसको हम अच्छे से बंद कर लेंगे, चारों तरफ से घुमाते हुए हल्का प्रेस करेंगे साइड से और सूखा आटा इसमें लपेटते हुए हल्का हल्का हम इसको बेलेंगे। आप चाहें तो पालक को दो तीन घंटे इसको सुखाकर फिर बना सकते हैं। मैं इसको आधे घंटे बाद ही सुखाकर बना रही हूँ। आप फ्रिज में रख दें, जब आपको बनाना बहुत अच्छा परांठा बनेगा आपका। देखिए अच्छे से बिल गया है परांठा। जहाँ पे हल्का सा फटे तो उस पर आप सूखा आटा डाल लें। अब इसको डाल के सेक लेंगे परांठा। चारों तरफ ऑयल डाल देंगे। पीछे से सिक चुका है, इसको पलट देंगे। पीछे से चित्ती आ गई है, इस पर अब ऑयल लगा के इसको कलछी घुमा के हम इसको करारा सेकेंगे पलटे से। देखिए कितना क्रिस्प लाल परांठा बना है पालक का। पालक कैसे दिख रहा है ज़बरदस्त।
परांठे को हम एक कटोरी के ऊपर उतार के रख लेंगे। प्लेट के ऊपर एक कटोरी रख दें जिससे कि उसकी भाप ऊपर नीचे दोनों तरफ से निकल जाए। दूसरा परांठा भी इसी तरीके से सेकिए। देखिए कितना यम्मी परांठा बन रहा है हमारा, बिल्कुल लाल क्रिस्प परांठा सिका है। ये परांठा खाने में भी बिल्कुल डिफरेंट टेस्ट आएगा। आप जिस तरीके से पालक के परांठे बनाते हैं, अगर स्टफिंग करके बनाएंगे तो ये परांठा बहुत अच्छा लगेगा। इसको चटनी के संग, मिर्च के साथ, मक्खन के साथ सर्व कीजिए, दही के संग खाइए। इस परांठे को बनाकर देखिए, अपने एक्सपीरियंस को Meenu's kitchen में शेयर कीजिए। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Have a nice day.